तो जो भक्त भगवान शिव के ऊपर बेलपत्र अर्पण करना चाहते हैं वो आ, माना जाता है कि ग्यारह की संख्या में अगर आप भगवान शिव के ऊपर बेलपत्र अर्पण करते हैं तो शुभ फल की प्राप्ति होती है। तो ग्यारह की संख्या का क्या महत्व है और इसका मतलब प्रमाण क्या है?
हर हर महादेव, जय बाबा विद्यानाथ। बेलपत्र शंकर भगवान को प्रिय है, क्योंकि बेलपत्र जो है वह तीन दल का होता है। भगवान शंकर भी त्रिगुणाकार हैं। यह जो बेलपत्र शंकर भगवान को चढ़ता है वह बेलपत्र जो है वह प्रमाणित मंत्र के साथ चढ़ता है। त्रिदलम त्रिगुणाकारम त्रिनेत्रम च त्रिधायुधम त्रिजन्मं पाप संहारम बिल्वपत्रम शिवार्पणम। बिल्वपत्र शंकर भगवान को अति प्रिय है और बेलपत्र तीन दल का होना चाहिए, कटा फटा नहीं होना चाहिए। वह बेलपत्र शंकर जी को अति प्रिय है। अब रही बात ग्यारह बेलपत्र, तो शंकर भगवान को रुद्र कहा जाता है। रुद्र जो हैं वह एकादश हैं, एकादश रुद्र। इसलिए एक एक बेलपत्र एक एक रुद्र को एक एक मंत्र से यदि आप चढ़ाते हैं तो शंकर जी के पूजा का पूर्ण फल प्राप्त कर लेते हैं। शंकर भगवान एकादश रुद्र के रूप में हैं और एकादश बेलपत्र उनको अति प्रिय है। आप सामर्थ्य के अनुसार 108 नामों से 108 बेलपत्र भी चढ़ा सकते हैं, उसमें प्रतिबंध, लेकिन 11 बेलपत्र से कम यदि आप चढ़ाते हैं तो आपकी पूजा अधूरी मानी जाती है। पूर्ण पूजा के लिए एकादश रुद्र का पूजा आपको आवश्यक है। इसलिए एकादश की संख्या जो है वह शंकर भगवान को अति प्रिय है। अब दूसरा प्रमाण यह है कि एक और एक संख्या सबसे बड़ी है एक, तो एक एक संख्या को जोड़ा जाए आपको एक से एक बढ़ करके पुण्य होता है। इसलिए उस पुण्य को प्राप्त करने के लिए ग्यारह की संख्या मानी गई है और आध्यात्मिक दृष्टि से भी ग्यारह जो है वह शुभ माना गया है।